नमस्कार जी, आज आप इस video में देखने वाले हैं कि हम लोगों ने अपने छत पे अगर sabjiyan उगानी हैं तो उसकी तैयारी कैसे करनी है। तो सबसे पहले ये देख लीजिए, हम जो कोकोपीट की ब्रिक है, ब्रिक को हमने पानी में भिगोया है ताकि इसको फुलाया जा सके और इससे पाँच किलो की ब्रिक है तो इससे भिगोने से क्या होगा, ये ज़्यादा सारी हो जाएगी। तो इस कोकोपीट में हम क्या करेंगे, अभी मिट्टी और गोबर की खाद और एक कोकोपीट, तीनों चीज़ें आपस में मिलाएंगे। तो ये जो आप ढेरी सामने देख रहे हैं, इसमें कोकोपीट है, गोबर की खाद है और इसमें एक हिस्सा जो है मिट्टी का भी है। तीनों चीज़ें आपस में मिलाई गई हैं और इसके बाद इसको अच्छे से फाड़वे की मदद से इसको मिला लेना है आपस में। और इसके बाद इसको भरने की तैयारी करनी है जो हमारे थर्मोकोल के हैं। तो ये जो थर्मोकोल के इसमें गहराई ज़्यादा मिल जाएगी, इसलिए इसमें अच्छे से sabjiyan हो सकती हैं, इसलिए इसको यूज़ में लाया गया है। तो ये अच्छे से मिल गया है। मिलने के बाद आप देखिए थर्मोकोल की जो डब्बे हैं, बॉक्स हैं, जो छः बॉक्सेस हैं अपने पास, तो इनका जो ढक्कन इनके टुकड़े कर लीजिए ताकि नीचे रख लीजिए, तो ज़्यादा पानी होगा तो निकल जाएगा बाहर। इसमें से पानी निकलने के लिए छेद भी करने हैं इसके नीचे, बॉक्स के नीचे। तो ये बॉक्स थोड़ा कमज़ोर है, इसलिए इसको टेप भी लगा लेनी चारों तरफ से, जैसे अभी हम लोग लगा रहे हैं टेप। टेप लगाने से क्या होगा, ऊपर से जो है खुला हुआ होता है पूरा, जब इसमें ये मटेरियल जाएगा, मटेरियल जाने से क्या होगा कि ये बाहर से फैल जाएगा, इसलिए इसमें टेप लगाना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये इधर उधर भागेगा जैसे इसमें मटेरियल डाल देंगे। तो टेप लगा लेनी अच्छे से। अब देखिए टेप और बॉक्सेस जहाँ रखने थे एक लाइन से रख दिए गए हैं सबको। अब इसमें जो मटेरियल हमने तैयार किया है ये डालना शुरू हो गया है। अब इसको धीरे-धीरे डाल के सबको ऐसे ही भर देना है। भरने के बाद आपको दिखाएंगे कि इसमें हमने क्या-क्या लगाया है, तो देखते रहिए आगे video अपना।
और हम अभी साथ साथ सब्ज़ी और भी लगा रहे हैं अपनी छत पे, जैसे टमाटर लगा हुआ है, अभी बैंगन लगा हुआ है। जैसा कि आपने अगर पुरानी video देखी है तो उसमें और भी बहुत सारी सब्जियां लगी हुई हैं। पालक है, मेथी है, सरसों है और अरबी है, अदरक भी लगी है और अपना जो बहुत सारी सब्जियां जो हमने छत पे लगाई हुई हैं। तो धीरे धीरे से हमने जो है चार बॉक्स जो है भर लिए हैं, बाकी के बॉक्स धीरे धीरे भर रहे हैं। तो इसको सबको भर लेना है। अब वो सामने जो आप देख रहे हैं गमले में, वो चीकू का चीकू का पौधा है। ये करीब तीन से चार साल का हो गया है। ये देखिए धीरे धीरे सारा भर गया, ऑलमोस्ट सारा भर चुका है। तो ये हमारा कंप्लीट हो गया है। अब देखिए इसमें जो हमने लगाई हैं चीज़ें, ये ब्रोकली का है और इसमें गाजर लगी थी, अभी उगी नहीं है। ये सब में बीज जो है लग गए हैं, कुछ में थोड़े थोड़े निकले हैं। तो बाकी का video हम बाद में बनाएंगे, जब निकलेगा इसमें मैं बाद में video बनाऊंगा, जब निकल आएगा तो आपको दिखाऊंगा कितना अच्छा ग्रो कर रहा है इसमें। तो अगर आपको video अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर।